हाई एवरीबन वेलकम टू लेवीज कुजिन कुकिंग अन बेकिंग ग्लासिस आज मैं आपके साथ मार्बल टी टाइम केक की रेसिपी सेट करेंगे करेंगे एक कन्वेक्शन मोड वाला माइक्रोवेव ओवन है तो पहले में स्वीच अन करते हैं और यहां पर कन्वेक्शन लिखा है तो हम 180 डिग्री पर इसको प्रिहिट करेंगे यह मेरा आटमेटिक ओवन है तो 180 कन्वेक्शन मैंने किया तो यह वन इट आप देख रहे हू अब इमें दो बार स्टार्ट करूंगी तो यह प्रिहीट स्टार्ट हो गए एक लेस हमरी केटी रेसिपी है तो यहां पर मैंने अमुल का फ्रेश देख लिए जिसको मि योगर्ट भी मोई सकते हो तो वन कॉप मैंने यहां पर देख लिए आए देख गर का भी लेसकते हो लेकिन यह आपको खास द्यान रखना है कि खट्टा नहीं होना चाहिए इसके साथ मैं यहाँ पर डाल रहे हूं 1 प्लस 1 एट कप पावडर सुगर कि पीसी हुई चीनी है और भी में टिप्स देना चाहूंगी कि जब भी आपको केक बना हो तो होममेड केक बना रहे हो तो आपको रूम टेमपरेचर वाला ही सब इंग्रीडेंस चाहिए तो यहाँ पर मैंने दैं डाला है फिर सुगर डाले है अब ही यहाँ पर मैं हाफ कप दाल रहे हूं ओईल फ्लेवरलेस होना चाहिए मतलब कोई स्मेल नहीं आनी चाहिए तो यहाँ पर मैं संफ्लावर ओइल डाल रहे हूं हाफ कप इसके साथ मैं डाल रहे हूं वैनिला एसेंस 1 तीएस्पी हाफ कप मिल्क लिया है तो मैं यहाँ पर डालूगी थोड़ा सा मिल्क डालूगी हाफ जितना में बचा कर रखती हूं यहाँ पर और हैंड वी सब के घर में होता ही है यहाँ पर हम कोई मसीन का यूज नहीं कर रहे है तो इसारे लिक्विड इंग्रिएंस सुगर पावडर के साथ यहाँ पर हम मिक्स करेंगे तो अची तरह से इक्वल हो जाना चाहिए तो यहाँ पर मैंने सारे इंग्रेडियंस लिक्विड इंग्रिडियंस मिक्स कर दिया है यह मैं साइड में अभी रख रहे हूं और दूसरा बाउन लेना है यहाँ पर हम एक छणने तो आपको छान करी ड्र इंग्रेडियंस को लेना है तो यहाँ पर मेंने दो कब मैदा लिया है बेकिंग पाउडर तो बेकिंग पाउडर से कभी गई इरसे करके लाए ये बंक स्वांगे कर्डविए औरूडिब टेस्ट हिए गिस्त этए ओंक extension तो 2 TSP मेंने डाला बेकिंग पाउडर अब डाल रहे हूं हाफ TSP बेकिंग सोडर यहां पर हम डालेंगे 1 TBSP मतलब यह जो बड़ा चमाचे यहां पर लिखा ही होता है 1 TBSP में मिल्क पाउडर डाल रहे हूं इससे बहुत अच्छा सा टेक्चर आता है और तेस्ट भी आता है कंबती आता हैं आता हैं यहां पर आता हमकी सब्सक्राणा कंपर गुए अचन जो कि कभी भी आपको एकदम से लिक्विड इंग्रिडियंस पूरा नहीं डालना है क्योंकि कभी कभी क्या होता है ज्यादा बेटर लिक्विड हो जाता है या फिर ड्राय हो जाता है तो हमें थोड़ा थोड़ा करके इसे मिक्स करना है ऐसे करने से लंप्स भी ज्यादा नहीं रहे अभी मैंने पूरा ये बेटन में डाल दिया है एक बचाय था यहां पर हाफ कपने से बहुम डालेंगे पूरा में डाल दोंगी यहां पर क्योंकि परफेक्ट रेसीप है जब भी आप बेकिंग करते हो तो बेकिंग क्यों आपका अच्छा नहीं बनता की मेजरमेंट आपका अच्छा परफेक्ट तरीके से नहीं होता या फिर आप मेजरमेंट अच्छे ले लेते हो लेकिन आपका बेकिंग में प्रॉब्लेम हो जाता है यह हमारा घर देखो बेटर मैं ने बनासे लए कशिए खीयिक करिब मारबल केख बनानी हो इसके लिए चाहिए और इएपकी अचीपर और यहां ने थोड़ाए दालकर आसपश्ते बनादी अभी हम क्या करेंगे हुआ हमारे यह वेनिला बैटर था वो हम सब्सक्राइब हम डालेंगे सिरन भारब में वट्सक्राइब है यह दो पार और यह वन पारइब सर डलेंगे इसको मैदिस मि looking for получ a लोफ टीन लिया है आप कोई भी टीन राउंड स्क्वेर या फिर ऐसे लोफ टीन कोई भी केक का टीन आप यूज कर सकते हो लेकिन यहां पर मैंने यह ब्रेड का टीन था मेरे पास तो मैंने यह यूज किया है क्योंकि जब मार्बल के खम बनाते तो कटिंग में यह डिजैन स्ट्रिंग में ज्यादा अच्छी लगती है तो यहां पर मैंने क्या किया बटर पेपर से या फिर पार्चमेंट पेपर कट किया फिर ओईल लगा कर यह मैंने रख दिये यह कंपल सरी है कि आपको बटर पेपर लगाना ही है पार्चमेंट पेपर या बटा तो यहां पर हम क्या करेंगे पहले यह जो चॉकलेट बेटर है वह में डालूंगी बीचो बीच आपको डालना है बेटर है रैंडमली डालना है इसके उपर ही यह वाइट बेटर है डालेंगे इसके उपर ही चॉकलेट बेटर तो यहां पर मैंने चॉकलेट और वैनिला का बैटर एक के ऊपर इसे डाल दिया है, अभी हम क्या करेंगे, इसे टैप कर दिया है, तो तीन से चार बर मैंने टैप कर दिया है, अभी यह क्या होगा कि स्प्रेड अच्छी तरह से भूगा है, यह मेरा जो टीन की साइजे नाइन इच है, यह सिल लंबाई और यह हाइट साड़े तीन इच है, तो आप कोई भी टिन ले सकते हो, यह आराउंड 700 ग्राउंड जितना केक बन करो, तो रेडि हो जाएगा, अभी आपको एक खास में टिप्स देना चाहूंगे, जो पी आप केक बनाते हो, तो आध में बेक के लिए रखना है, अभी हमारा ओवन प्रे लीम हो गाया है, तो अभी मैं इसको अंदर रखती है, amant Modern तो यह में ने सथे में ऐसे को में के लिए दिए हर्कती है, अभी मैंने 45 मेनिट्ट के लिए, श्टार्थ का बटन प्रेस कर दिया है अभी 45 मिनिट के बाद हम देखेंगे कि हमारी अलोफ केक कैसी बाई है हमारी केक बेख होकर रेडी हो गई है अभी मैं इसको अन्वाल्ड करती हूँ देखो कितनी अच्छी तरह से ये केक बेख होकर रेडी हो गई है यह जो क्रेक्स है वो नॉर्मल है जब यह माइक्रोवेव कन्वेक्शन बोड में बेकिंग करते तो क्रेक्स वो होती है लेकिन वो अच्छा चाहिन है कि हमारी केक अच्छी तरह से बेख हो देए अभी यह मैंने कट करके स्लाइस कर दिये देखो कितनी अच्छी डिजाइन आ गई है मार्बल और यह इतनी सॉफ्ट है बहुत ही सॉफ्ट है बहुत ही सॉफ्ट है और स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है हमारी मार्बल केक खाने के लिए रेडी हो गई है आप नई नई रेसिपी जानने के लिए मेरी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में आप कौंसी रेसिपी देखना चाहते है वो भी हमें कॉमेंट बोक्स में लिखतीजिए